सभी शिक्षक और शिक्षिका का एक बार फिर से स्वागत है उनके current Heaven के यूट्यूब चैनल पर। यह डेली सेशन सात बजे होता है, फॉलो करिए। और सुपर टेट का जो Gk वाला पोर्शन है, सभी शिक्षक और शिक्षिका से विनती है कि अभी से फॉलो करके उसका सुपाड़ा साफ करना है, जिससे कि आने वाले समय में जैसे सुपर टेट की वैकेंसी की बात होने लगे हम रीजनिंग स्टार्ट करेंगे। और अभी तक जो प्रशिक्षु UPTET नहीं दिए हैं, UPTET देने वाले हैं, उनके लिए भी बहुत जरूरी है, Deled वालों के लिए भी बहुत जरूरी है कि भाई यह सब अभी से फॉलो करते रहिए। आपसे रिक्वेस्ट है। और Deled के सारे क्लासेस हमने कंप्लीट करा दिए हैं, UPTET के भी सारे क्लासेस हमने कंप्लीट करा दिए हैं सारे सब्जेक्ट के। अब हमको स्टार्ट करना है भैया, तीसरा लेक्चर होगा, दो लेक्चर इससे पहले कंप्लीट कर दिए हैं, तो आप लोग रिवाइज करते रहिए। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर इसका PDF डेली का डेली हम अपलोड कर देते हैं, जैसे कि आप डाउनलोड कर लीजिए। अभी तक जो प्रशिक्षु डाउनलोड, जो प्रशिक्षु, अ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ उनसे विनती है कि सब्सक्राइब कर लें और हो सके तो दस बीस को सब्सक्राइब करवा दें, जिससे कि उनका भी भला हो सके। भाई जग भला जरूरी है अपने साथ। चलिए, सिंधु सभ्यता में हाथी दांत के उपयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, हमको यह देखना है। मित्र देखना है यहाँ पर उस समय हाथी दांत के आभूषण बनाए जाते थे, बिल्कुल पहला ऑप्शन तो बिल्कुल सही, हाथी दांत के आभूषण बनाए जाते थे। जब हाथी दांत के आभूषण बनते थे मतलब हाथी दांत के वहां पर साक्ष्य भी मिले होंगे, यानी कि यहाँ पर वस्तु के नमूने भी मिले हैं, यह भी सही है। और उस वहां पर हमें धाती के, हाथी के दांत के कंघियां भी मिली हैं, बिल्कुल यह भी सत्य है, यानी कि यह वाला भी सत्य है, यह वाला भी सत्य है। लेकिन क्या नहीं सत्य भाई, यह नहीं सत्य है हमारा, क्योंकि वहां पे यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि हाथी दांत का कोई उपयोग नहीं था। जब भैया उपयोग नहीं था तो कहाँ से साक्ष्य मिले, कहाँ से आभूषण बने, यानी कि राइट आंसर हमारा क्या होगा, यह वाला। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, फटाफट आ जाते हैं। सभी लोग अपना आंसर भी लास्ट में पिन कर देंगे, जिससे कि हमें पता चल सके कितने प्रशिक्षु कितना अटेंड कर रहे हैं। ठीक है भाई, चलिए लास्ट तक बने रहिए, डेली सेशन को फॉलो करिए, आप साठ नंबर गेन करने वाले हैं, याद रखना। ये अगर डेली सेशन फॉलो करते हैं तो साठ नंबर आपका कहीं नहीं जाएगा। हम डेली क्रम वाइज से एक दिन Gk, मतलब एक दिन Gk कोई भी टॉपिक ले लेंगे। अभी तो फिलहाल में हम history और geography पे थोड़ा ध्यान दिए हैं, इसको खत्म करने के बाद लगभग लगभग फिर हम आ जाएंगे इकोनॉमिक्स पर, फिर current Heaven पर, करंट अफेयर पर, है ना। current Heaven नाम है तो current Heaven बार बार निकल जाता है, करंट अफेयर पर आ जाएंगे। इस तरह आप डेली फॉलो करिए, आपका सारा सब्जेक्ट बिल्कुल भी शानदार तरीके से कंप्लीट होगा। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है यह बताना है। देखिए मोहनजोदड़ो रावी नदी के तट पर स्थित है, ये बिल्कुल सही है। कालीबंगा सिंधु नदी के तट पर है स्थित, ये भी सही है। धौलावीरा यह पड़ता है गुजरात में, गुजरात में पड़ता है कच्छ नदी, कच्छ नदी कच्छ की खाड़ी के पास पड़ता है। कच्छ नदी यानी कच्छ के खाड़ी पर काली, कच्छ के खाड़ी पर ही आके दोस्तों जो लूनी नदी है वह विलीन हो जाती है, इस बात को याद रखना है। लेकिन चन्हुदड़ो या घग्गर नदी के पास नहीं पड़ता है दोस्तों, फिलहाल में चन्हुदड़ो वर्तमान में पाकिस्तान के सिंध प्रांत में पड़ता है, तो सिंधु नदी के तट पर स्थित है, न कि घग्गर नदी के तट पर है, इसको याद कर लेना यहां से। अगला प्रश्न, पूर्व अगर बात करें मित्र, पूर्व यहां पर हड़प्पा काल रहना चाहिए, सपा काल लिख दिया गया है। देखिए यहां पर यह पार्टी सार्टी का नाम कैसे आ गया, पूर्व हड़प्पा काल, इसको हम बना के सेंड करेंगे दोस्तों। पूर्व हड़प्पा काल में किन स्थानों में खेत जोतने के प्रमाण मिले हैं, तो बता देंगे मोहनजोदड़ो में मिला है, कालीबंगा मिला, किस में मिला है पहले आप लोग बताइए, किस में मिला है खेत जोतने का प्रमाण, क्या इन दोनों में मिला है, क्या इन दोनों में मिला है, क्या इन दोनों में, या फिर इन दोनों में, दोनों अलग अलग जगह है, तो आप बता देंगे। यानी कि जो मिला हुआ है हमको किसमें मिला है? कालीबंगा और बनावली। देखिए कालीबंगा और बनवाली कहाँ पर है? बिल्कुल यहाँ पर है, तो कालीबंगा और बनवाली इसका राइट आंसर होगा। कालीबंगा में अलंकृत ईंटें प्राप्त हुई हैं और क्या प्राप्त हुआ है? वहीं कालीबंगा से भूकंप आने के प्राचीनतम साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। बनवाली के नगर से निर्माण योजना, शतरंज के जाल ये सब भी मिले हैं, है ना। बनवाली से मिट्टी का बना हुआ हल मिला है, खिलौना प्राप्त हुआ, यह सारी चीजें याद रखना है कालीबंगा और बनवाली के लिए। चलिए आगे चलते हैं। मनका बनाने का कारखाना कहाँ से मिला है? मनका मतलब कि जो मोतियाँ बनती थी उसके जो कारखाने मिले हैं कहाँ से मिले हैं, किस साइड से मिले हैं, स्थल से, तो बताना है। जो राइट आंसर इसका होगा मनका बनाने का जो कारखाना है चन्हुदड़ो से प्राप्त हुआ है, चन्हुदड़ो से प्राप्त हुआ, ये चीज़ याद रखेंगे। यहीं से लिपस्टिक भी मिला हुआ है, यहीं से चन्हुदड़ो से मतलब चन्हुदड़ो के ही साइड से हमें कुत्ते द्वारा बिल्ली का पीछा करता हुआ उसका पंजा बना हुआ, ऐसे कुत्ता जो है दौड़ाता है ना बिल्ली को, तो इस तरह से उसका पंजा बना हुआ ऐसे ऐसे मिला है, कुत्ता का फिर बिल्ली का फिर कुत्ता का फिर बिल्ली, इस तरह से मिला है। मतलब कि कुत्ते का और बिल्ली का पंजा कह लीजिए, और कह लीजिए मनका बनाने का कारखाना कह लीजिए, और वहीं से लिपस्टिक कह लीजिए, और बहुत सारे चीज़ें जो मिली हैं चन्हुदड़ो से मिली हैं। याद रखना है मनका बनाने का कारखाना कहाँ से मिला है? चन्हुदड़ो से मिला है भाई। मन चन्हुदड़ो कहाँ पर है? हम बहुत बार बता दिए, बताइए कहाँ पर है, किस राज्य में है? लोथल गुजरात में है, बता देते हैं। धोलावीरा गुजरात में है, यह बात भी याद रखना है। यह बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपसे पूछी जाती हैं बार बार, उसको रिवाइज करते रहिए। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि क्या है? तो याद रखना जब इसको पढ़ा ही नहीं गया था तो इसे क्या बोलेंगे, कौन सी लिपि बोलेंगे? अवाचनीय लिपि बोलेंगे। अवाचनीय मतलब पढ़ा नहीं जा सकता था या फिर कोई भी देख कर नहीं बता सकता था ये कौन सी लिपि है, बस उसे चित्रात्मक के रूप में देखा जा सकता था, एक तरह से बस उसे अवाचनीय लिपि के नाम से जाना गया। यानी सिंधु घाटी सभ्यता का लिपि जो था भाव चित्रात्मक था, इसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सकता है। लेकिन कोई कुछ हैं जो हमारे तत्वविद, पुरातत्वविद हैं जो कि वो कहते हैं कि हाँ पढ़ा जा सकता है, लेकिन उनको एक तरह से झूठा साबित कर दिया गया है बहुत सारे साक्ष्य के द्वारा। इस प्रकार सिंधु सभ्यता की लिपि जो है अवाचनीय थी, सिंधु सभ्यता की लिपि को पढ़ा नहीं जा सका है, इस बात को याद रखेंगे। इसलिए सिंधु घाटी को आद्य ऐतिहासिक काल की श्रेणी में रखा गया है। इसी वजह से पूछा जाता है क्यों आद्य ऐतिहासिक काल की श्रेणी में रखा गया है, तो बता देंगे क्योंकि इसकी लिपि जो थी अवाचनीय थी, पढ़ा नहीं जा सकता था भाई। ठीक है, अगला चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। एक बार शेयर कर दीजिए दोस्तों, प्लीज भी रिक्वेस्ट है आपसे, एक बार सुबह ही देख लिया करिए, एक बार शाम को भी देख लिया करिए, जिससे कि यह चीज़ें आपके दिमाग में रिवाइज हो जाएं और आगे आप नोट्स भी बनाते चलिए, क्वेश्चन को लिखते भी चलिए, PDF आपको हम दे देंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कम से कम एक भाई, कम से कम दस दस भाई को जोड़ दे, जिससे कि हमारी फैमिली पुष्ट हो सके। अगला प्रश्न, हड़प्पा के लोग प्रयोग करना नहीं जानते थे। हड़प्पा के लोग किस चीज़ का प्रयोग नहीं करते थे भाई? हड़प्पा के लोग को हमको पता है भाई लौह युगीन सभ्यता नहीं कहते थे, इसको कांस्य युगीन सभ्यता कहते थे। वहां पर कांस्य युगीन सभ्यता अगर बात आती है तो हड़प्पा को कहा जाता है। यहाँ पर सोना चांदी ये सब प्रयोग होता था, क्योंकि याद करेंगे लोहा की सब, लोहा जो था आयरन की मतलब लौह युगीन सभ्यता हम आगे देखेंगे, जो हम आगे पढ़ देंगे। यानी हड़प्पा के लोग जो थे वो लोहे से एक तरह से वंचित थे, मतलब लोहा के, लोहा से परिचित थे ही नहीं वो लोग, इस बात को याद रखना है। उसे कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जानते थे। वहां पर सोना चांदी कांस्य ये सब देखने को मिला है, पीतल भी देखने को मिला है, लेकिन लोहा नहीं।
अगला, लोथल एक ऐसी संरचना है जो कुछ पुरातत्व विभाग के अनुसार निम्नलिखित में से क्या थी? लोथल क्या था भैया? लोथल का मतलब क्या? जहां से व्यापार होता था, वहां पे मनके मिले हैं, वहां पे धान मिले हैं, वहां पे नृत्य नृत्यांगना मिला है, मतलब ये सारी चीजें मिली हैं जो जिसको हम कहते हैं डॉकयार्ड। यहाँ से यह अंदाजा लगाया गया है कि भैया यहाँ से जब सारी चीजें मिली हुई हैं, यहाँ कि यहाँ पे क्या था, एक तरह से बंदरगाह था जो कि विदेशों से, एक तरह से अरब की खाड़ियों से व्यापार होता था, पहले के लोग भी व्यापार करते थे। तो लोथल एकमात्र एक ऐसा डॉकयार्ड था, यानी कि बंदरगाह था सिंधु घाटी सभ्यता का, जहाँ से व्यापार होता था, एक तरह से व्यापार का साक्ष्य मिला है। याद रखेंगे डॉकयार्ड या फिर गोदी के नाम से भी इसे जानते हैं, गोदी भी कहते हैं डॉकयार्ड को, और बंदरगाह भी कहते हैं, बंदरगाह, ये चीज याद रखेंगे मित्र, इतने नाम से इसे जानते हैं। <coughs> अच्छा, सार्वजनिक भवन कहाँ से मिला है, कौन बताएगा? सभा भवन के नाम से जानते थे। हड़प कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है। मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो से क्या मिला है? सार्वजनिक भवन मिला है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट, प्रथम धातु निर्मित नर्तकी की मूर्ति मिली है, कहाँ से मिली है? प्रथम धातु नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिला है भाई? क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर बताइए। प्रथम धातु नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? तो बताएंगे भैया मोहनजोदड़ो से मिला है। मोहनजोदड़ो से ही सबसे बड़ा स्नानागार, सबसे बड़ा अन्नागार, यह सारी चीज़ें मिली हैं, यहीं से मिला है हमारा कह लीजिए कि मित्र सबसे बड़ा अन्नागार के बाद यहाँ पर कली सभा भवन भी मिला है और पशुपति महादेव की मूर्तियाँ भी यहाँ से मिली हैं, इस बात को याद रखना है, ठीक है। यह पड़ता है पाकिस्तान पे, है ना। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? भैया हमने तो डिस्कस कर लिया, लोथल है, सभी लोग इसमें लगाई निशाना, लोथल होगा, ठीक है। अगला चलिए भैया देखो, लोथल हड़प्पा का एक बंदरगाह था। लोथल वर्तमान समय में कहाँ पर है? गुजरात के अहमदनगर जिले में स्थित है, जो कि भोगवा नदी के किनारे स्थित है, यह बात भी याद रखेंगे। यहाँ से फारस के फारस के जो माप तौल वाले पैमाने हुआ करते थे, जैसे पहले ईरान के फारस यहीं पे आता थे, और एक तरह से जितने भी ईरान से हो गया उधर आपके दुबई वगैरह, मतलब अरब की खाड़ी से जितने भी व्यापार होते थे यहाँ पर उसके साक्ष्य देखे गए हैं। इस वजह से इसको याद रखना है। लोथल एकमात्र एक गोदी था, बंदरगाह था उस समय का। एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त हुआ। मित्र यह बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, यह पिछले बार सुपर टेट में भी आया था, याद रख लेना, सुपाड़ा साफ करना है मित्र इसका। और यह केबीएस में भी एक दो बार आ चुका है, यानी कि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। हर एक जो टॉपिक हम ले रहे हैं ना, चुन चुन के लाएंगे प्रश्नों का, जो कि बिल्कुल भंडारा होगा, आप बस करते चलो, एक एक दिन भी मिस नहीं करना है, प्लीज रिक्वेस्ट है। सुबह नहीं शाम में, शाम तक जरूर देख लेना है हमें, है ना। अगर मान लीजिए एक दो दिन छूट जाता है तो फिर से रिवाइज कर लेना है, लेकिन कवर कर लेना है किसी न किसी दिन तक। एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। एक उन्नत जल प्रबंधन मतलब यहाँ की दो जो दोस्तों यहाँ की नगरीय सभ्यता थी बहुत ही सुसज्जित थी, यानी कि नगर, नाले, नहाने की व्यवस्था, डैकयार्ड, देख रहे हैं सब कुछ वहाँ पे व्यवस्थित था, जो आज के समय हम लोग देखते हैं। याद रखना धौलावीरा से, धौलावीरा कहाँ पे स्थित है? गुजरात में स्थित है, इस बात को याद रखना। एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य हमें प्राप्त हुआ है धौलावीरा से। एक स्थल की खुदाई से एक विशाल सैंधवकालीन नगर के अवशेष का भी पता चला है धौलावीरा से, है ना। धौलावीरा कहाँ पे स्थित है? गुजरात में स्थित है, इस बात को याद रखना। अच्छा देखिए वही प्रश्न आ भी गया, धौलावीरा जिस राज्य में स्थित है उस राज्य का नाम बताइए भैया। अभी तो हमने बताया गुजरात में स्थित है मित्र, याद रखें। गुजरात में कहाँ स्थित है अगर पूछा जाए तो कौन बता देगा भैया?
गुजरात में कहाँ स्थित है? तो बता देना कच्छ जिले में स्थित है मित्र, कच्छ जिले में स्थित है गुजरात के। धोलावीरा की नगर जो है एक निर्माण योजना समांतर चतुर्भुज के समान थी, ये ये बात भी याद रखेंगे। चतुर्भुज के समान कौन सा साइट था सिंधु घाटी सभ्यता में, तो बताएंगे धोलावीरा। अगला चलते हैं नेक्स्ट, युग में शवाधान, मतलब कि शवाधान का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? मतलब कि वहां पर एक तरह से आदमी और औरत दोनों के जो मतलब कि वहां के शव मिले हैं, दोनों के एक कब्र में शव मिले हैं, कहाँ से मिले हैं यह बताना है। मित्र क्वेश्चन नंबर बारह का जो राइट आंसर है बता देना लोथल। लोथल एकमात्र ऐसा सिंधु घाटी स्थल है जहां से समाधान मिले हैं, यानी कि शव के समाधान मिले हैं, मतलब कि एक तरह से आदमी और औरत, स्त्री और पुरुष दोनों के एक साथ साक्ष्य मिले हैं। तो पता चलता है इससे कि वहां पे भी जो हमारे <coughs> हो सकता है सती प्रथा का प्रचलन रहा हो उस समय, हो सकता है कोई ऐसा आ, कोई रूल रहा हो, क्योंकि हिंदू में बहुत ज़्यादा संस्कृति होती है, तो हो सकता है कोई रूल रहा हो कि सती प्रथा भी उस समय भी रहा हो, क्योंकि आ, उस समय हम लोग पता करते थे राजा राम मोहन राय तो बाद में आते हैं अठारह सौ अट्ठाईस के आसपास में उसको खत्म करते हैं, लेकिन उसके पहले भी हो सकता है सती प्रथा रहा हो, इस वजह से हमको मिला हो। तो ये सारे साक्ष्य वहाँ पे मिलते हैं, जुटाए जाते हैं तत्वविद द्वारा। उसके बाद यह पता किया जाता है कि हाँ भैया लोथल में यह घटना हुई थी। लोथल कहाँ पे, फिर से हम कहेंगे युग्मित समाधान का साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुआ है, पहले तो याद रखेंगे। लोथल से युग्मित समाधि प्राप्त हुई है, यह भी याद रखेंगे, जिसमें स्त्री और पुरुष दोनों को साथ साथ दफनाया गया था। लोथल सिंधु सभ्यता कालीन बंदरगाह था, यह भी याद रखेंगे। यहाँ से फारस के माप तौल के पैमाने प्राप्त हुए हैं, धान भी प्राप्त हुआ है, मतलब गेहूं सॉरी चावल के साक्ष्य भी यहीं से मिले हैं, ये बात याद रखेंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं साथियों। मानक मानक हड़प्पा ईंटों की ऊंचाई, चौड़ाई एवं लंबाई कितनी थी? मित्र यहाँ पे बताना है जो ईंटें थी, क्योंकि वहां पे जली हुई ईंटों का प्रयोग किया जाता था, तो हाइट बताना है, चौड़ाई मतलब ब्रेथ, फिर उसके बाद <clears throat> फिर उसके बाद बताना है लंबाई, लेंथ, तीनों में अनुपात बता दीजिए। सभी लोग अनुपात देख लीजिए ध्यान से, यहाँ से प्रश्न में अनुपातों से बहुत ज़्यादा प्रश्न बनते हैं मित्रों, तो याद रखना है। अगर रियल अनुपात देखेंगे मित्र तो इक्यावन दशमलव इक्यावन दशमलव चार तीन चार तीन गुणे गुणे छब्बीस दशमलव दो सात गुणे छः दशमलव तीन पाँच, छः दशमलव तीन पाँच यह था। लेकिन यह अनुपात किसमें है, रियल में देखें इस अनुपात में एक दो चार, एक दो चार के अनुपात में मित्र, एक दो चार <coughs> मतलब ये जो यह लिखा गया है ना, यहाँ पे है लेंथ, यहाँ पे है ब्रेथ, यहाँ पर है ऊंचाई, यह बात हुई, यानी कि लेंथ, ब्रेथ, ऊंचाई। लेकिन हमसे क्या पूछा गया, ऊंचाई, चौड़ाई, लंबाई, तो पलट सकता है, आप इसको याद रखना। ऊंचाई है पहले, ऊंचाई का अनुपात देख लीजिए कितना कम है, एक के अनुपात में है, और दो के अनुपात में है हमारा यह हो गया, और चार के अनुपात में यह हो गया, यानी एक दो चार के अनुपात में है। इस बात को याद रखना है मित्र, यानी कि ऊंचाई जो थी वहाँ, सॉरी लंबाई जो था सबसे अधिक था, यह लंबाई है, यह क्या है, लंबाई है। और ये देखिए इसमें पूछा गया प्रश्न में ना, क्या पूछा गया, ऊंचाई लंबाई और ऊंचाई लंबाई, सॉरी ऊंचाई चौड़ाई और लंबाई, तो यह हो गया हाइट, और यह हो गया हमारा दो जो है, यह हो गया लंबाई, हम्म, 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 एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा सा देखिएगा। जो एक है यह ऊंचाई हो गया, जो दो है यह हमारा चौड़ाई हो गया, ब्रेथ हो गया, और जो चार है यह लेंथ हो गया। इस तरह से यह है, इसको याद रख लेंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हड़प्पा मुद्राओं पर सर्वाधिक प्रचलित अभिप्राय है, भैया बताना है वहां पर किस जानवर का ज्यादा से ज्यादा यूज किया गया था, प्रयोग किया गया था, उस पर छापा गया था। यहाँ से प्रश्न बहुत बनते हैं। अब आपको यहाँ से देखना है कितने बच्चे हैं, बता ले जाते हैं। फटाफट बताइए मित्र। वहां पर एक श्रृंग यूनिकॉर्न का फोटो देखने को मिला था। यूनिकॉर्न जैसे आज देखते हैं गांधी जी का फोटो छपा होता है, उसी प्रकार से वहां पर यूनिकॉर्न छपा होता था। एक श्रृंग मतलब श्रृंग एक तरह से रंगीन घोड़े की तरह दिखता है मित्र वह ना। देखेंगे कभी या फिर सर्च करेंगे गूगल पे यूनिकॉर्न तो दिखेगा बिल्कुल रंगीन घोड़े की तरह उसका ऐसे है ना, बहुत मस्त दिखता है, अच्छा दिख, अच्छा लगता है। तुम्हारे शिक्षक और शिक्षिका एक बार जरूर से उसको देख लेंगे उसका पिक, है ना। लेकिन पिक से क्या मतलब, हमें सिर्फ याद रखना है एक श्रृंग, यानी कि जो मुद्राएं थी वहां की उस पर किसका फोटो छपा था, तो बता देंगे एक श्रृंग का फोटो छपा था। हड़प्पी मुद्राओं पर सर्वाधिक प्रचलित अभिप्राय एक श्रृंगी बैल से है, यानी याद रखना एक श्रृंगी बैल। यह मित्र बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि श्रृंग इसमें गलत लिखा गया है, आप सुधार लेंगे। श्रृंग ऐसे होगा केवल, है ना, री ऋषि वाला नहीं होगा, एक आधा स्र, स्र श्रृंग। हड़प्पी मुद्राओं पर सर्वाधिक प्रचलित अभिप्राय एक श्रृंगी बैल से है, याद रखेंगे। सिंधु सभ्यता कालीन मुहर पर सबसे अधिक संख्या में एक श्रृंग बैल की ही आकृति मिलती है। मुहर को ही हम मुद्रा के नाम से भी जानते हैं, आज तो हम सिक्के के नाम से जानते हैं, क्वाइंस के नाम से जानते हैं। सिंधु सभ्यता काल में मुहर सबसे अधिक संख्या में सेल खड़ी की सहायता से बनती थी। सेल खड़ी यानी कि याद रखना सी ए सी ओ थ्री खड़िया मित्र याद रखेंगे, दुधिया जिसे बोलते हैं। इसके बाद मुहर पके पकी हुई मिट्टी की सहायता से बनती थी। पकी हुई मिट्टी की सहायता से, यानी समझ सकते हैं मिट्टी के वहां पे प्रचलित थे। जो आज मिट्टी हम लोग अगर देख ले सिक्के का तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन वहां पर वैल्यू था। तो अलग-अलग काल थे, अलग-अलग कालानुक्रम थे, वहां पर कागज के भी थे, चमड़े के भी सिक्के आपको इतिहास में मिलेंगे बहुत सारे, है ना। <clears throat> तो पढ़ते चलिए सब कुछ आएगा। हड़प्पा सभ्यता संबंधित है, हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन है, हमने बता रखा है मित्र। हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी। सिंधु सभ्यता किस लिए सामान्यतः तीन नामों से प्रयोग किया जाता था, एक तरह से सिंधु की सभ्यता, एक तरह से सिंधु घाटी की सभ्यता और एक हड़प्पा सभ्यता और एक कांस्य युगीन सभ्यता। यह बात भी याद रखना मित्र, जो पुकारा जाता था इसे कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी, हड़प्पा सभ्यता के नाम से इसलिए से पुकारा जाता था क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले जो साइट खोजा गया था हड़प्पा, क्योंकि बारह सौ प्लस साइटें खोजी गई हैं, लगभग सॉरी पंद्रह सौ प्लस, पंद्रह सौ प्लस साइटें खोजी गई, जिसमें बारह सौ के आसपास में, एक मिनट एक मिनट साथी गलत डाटा बता रहे हैं हम आपको, बारह सौ प्लस, बारह सौ प्लस साइटें खोजी गई, जिसमें से सात सौ या फिर कह लीजिए लगभग आठ सौ के आसपास में पूरा का पूरा भारत में है और लगभग तीन सौ समथिंग पाकिस्तान में है और दो साइट जो है अफगानिस्तान में है। इस बात को याद रखना है, आपको पूछा जाता है। अगला, सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार कहाँ पाया गया है? भाई विशाल स्नानागार वहीं से मिला है जहां से जहां से क्या मिला है दोस्तों, जहां से मिला है सबसे बड़ा अन्नागार। याद रखना मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो से सभा भवन मिला है, स्नानागार मिला है और सबसे बड़ा भवन के नाम से जो जाना जाता है बता देंगे अन्नागार मिला है यहाँ से, अन्नागार। मात्र जो स्नानागार होता था बिल्कुल बाथरूम जैसे हम लोग के घर का होता है ना, वैसे वहां से मिला है। मतलब यहाँ पे घर जो बना था ना, हम आपको बताते हैं किस प्रकार से बना। जैसे ये घर बना हुआ है पूरा का पूरा, तो यहाँ पर आंगन है। अब आंगन के चारों तरफ मतलब इसमें सभी लोग रहते हैं। अब इसके चारों तरफ बिल्डिंग बनाया गया था, बहुत बड़ा बड़ा बिल्डिंग बनाया गया था, जिससे कि कोई भी घर में एंट्री करे तो वह घर के सीधे अंदर ना आए, पहले घर के उस बाउंड्री के अंदर आए। जो लोग जैसे आप देखते हैं जो बड़े बड़े घर बने होते हैं तो पहले लोग बाउंड्री के अंदर आते हैं, गेट खोलता है, फिर उसके बाद घर अंदर होते हैं। इस प्रकार से बने गए थे, मतलब बहुत अच्छा लगता था और तब इतना ज़्यादा प्रचलित था। सोच लीजिए कितना अच्छा नगर उस समय था, बिल्कुल आज जैसा। निम्न में से कौन सा हड़प्पा व्यापार केंद्र था? हड़प्पा व्यापार केंद्र कौन सा था आप खुद बताओ। जहां पे बंदरगाह होंगे वही तो होगा भाई, लोथल गुजरात, याद रखना है, लोथल गुजरात, इसको भूलना नहीं भाई। यहाँ से माप तौल के सामान मिले हैं, हम आपको बार बार रिवाइज कराते हैं। यहाँ से ईरान फारस से आए मनके वगैरह भी यहाँ से मिले हैं। एक तरह से लोथल में, लोथल को गोदी के नाम से जानते हैं भाई। यहाँ पर पकी हुई ईंटों की, पके हुए ईंटों के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ पे भैया ईंटों की सहायता से गोदी बना था, यह बात भी याद रखेंगे। नाव के रुकने वाले स्थान को भी गोदी कहा जाता है, ये भी पूछा जा सकता है। नाव के रुकने वाले स्थान जो गोदी है वो कहाँ से मिला है तो बता देंगे, मतलब गोदी कहाँ पता चला है सिंधु घाटी सभ्यता में, तो लोथल से। सिंधु नदी की एक सहायक नदी जो हिमाचल प्रदेश से बहती है वह है भैया, ये तो सभी लोग बता देंगे, मात्र एक ही नदी इसमें दिख रहा है, सतलज, याद रखेंगे मित्र, सतलज बताएंगे। अगला चलते हैं, नेक्स्ट, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए? हम आपको बताए थे सुरकोटडा एक ऐसा स्थान है जहां से, जो कि सबसे दक्षिणी भाग है सिंधु घाटी सभ्यता का, सुरकोटडा जो कि पाकिस्तान में पड़ता है, है ना, तो वहां से हमें घोड़े का साक्ष्य मिला। लेकिन यह साक्ष्य एक तरह से अविश्वसनीय है और बहुत कम लोग मानते हैं इसको, है ना, याद रखेंगे। लेकिन पूछ लेता है घोड़े के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं तो बताएंगे सुरकोटडा, जो कि पाकिस्तान वाले क्षेत्र में पड़ता है। लेकिन इसमें पूछा है अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से किस पशु का नहीं मिला है, तो इसका राइट आंसर घोड़ा होगा, क्योंकि बहुत सारे हमारे तत्वविद हैं, वैज्ञानिक हैं जो इसको रिसर्च किए हैं, वह घोड़े का साक्ष्य नहीं नहीं के बराबर मानते हैं। जैसे बात करें चार लोग को अगर बैठाया जाए पांच लोग को, तो पांच में से चार लोग कहेंगे नहीं मिला है और एक लोग कहेंगे मिला है, तो यह चार लोग की बात मान ली जाती है और एक को नहीं मानी जाती है। इस बात को याद रखना है मित्र, घोड़े के साक्ष्य नहीं मिले हैं, शेर मिला है, गाय मिला है, हाथी मिला है। हुँ? जैसे मित्र अगर बात करें हड़प्पा, हड़प्पा से क्या मिला है? कब्रिस्तान मिला है, याद रखेंगे। लोथल से गोदी मिला है, कालीबंगा से जूता हुआ खेत मिला है, मोहनजोदड़ो से नर्तकी की आकृति मिली है, यह बात भी याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, किस जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है? भैया बता दीजिए किस जिले में है, ये तो हमने बता दिया कि किस जगह है। अब आपको बारी, आपकी बारी है किस जगह से मिले हैं बताना है, है ना। भैया आप खुद बताइए किस जिले से मोहनजोदड़ो स्थित है। हम आपको फिर से एक तरह से कहानी सुनाते हैं। मोहनजोदड़ो की खोज किसने किया था? मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में हुआ था। इसके पहले हड़प्पा का हुआ था, राखल, जो दयाराम साहनी ने किया था 1921 में, लेकिन उसके बाद एक साल बाद ही 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज राखलदास बनर्जी बनर्जी द्वारा होता है। मोहनजोदड़ो की को, मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। यहाँ से एक तरह से सौ समाधान इस तरह मिले ना, बस बहुत सारी चीजें। यहाँ पर नकलिस्तान के नाम से भी इसे जाना जाता था, सिंधु के, सिंध के नकलिस्तान के नाम से भी मोहनजोदड़ो को जाना जाता है, ये बात भी याद रखेंगे।
मोहनजोदड़ो वर्तमान समय में पाकिस्तान में स्थित है। पाकिस्तान के कहाँ स्थित है बताएंगे, सिंध प्रांत में। अब सिंध प्रांत के भी किस जिले में स्थित है मित्र बता देंगे, लरकाना जिले में स्थित है। कहाँ पर? लरकाना जिले में स्थित है, ये आप याद रखेंगे। अगला चलते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट एंड लास्ट है, शायद यही लास्ट है, हाँ लास्ट है मित्र। आपको आपसे एक फिर से विनती करते हैं हम, अगर आपको सेशन अच्छा लगता है डेली इसी तरह फॉलो करिए, हम बता रहे हैं आपका Gk बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएगा। history और geography से एक भी प्रश्न नहीं ऐसा होगा जो आप न करके आओ, फोड़ के आओगे, याद रखना मित्र। अब शिक्षक भर्ती में नहीं, केवीएस, डीएसएसबी जितने भी शिक्षक भर्ती आते हैं सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, सुपर TET ही नहीं मित्र। हड़प्पा के लोगों की राज व्यवस्था जैसा कि वस्तुपरक साक्ष्य से परिणामित होता है कैसी थी, तो बताएंगे इनकी जो साक्ष्य परक थी कैसी थी, बताएंगे भैया कुल, कुलीन तंत्री थी, कुलीन तंत्र था, यानी कि वहाँ के जो, अ, कुलीन तंत्र व्यवस्था थी, याद रखेंगे। हड़प्पा के लोग की राज व्यवस्था जैसे कि वस्तुपरक साक्ष्य से परिणामित, परिणित होता है, वह कुलीन तंत्र थी। हड़प्पा कालीन समाज जो था विद्वानों का था, राजकीय था, अधिकारी थे वहाँ पे, व्यापारी भी थे और श्रमिक भी थे, यानी कि इस सब में विभक्त था। जैसे कि आज हम लोग देखते हैं कि बहुत अमीर अमीर लोग होते हैं, जैसे कि आज हमारे पास कानून है, इसमें सबको कानून के माध्यम से बराबर कर दिया गया है। अब यहाँ से एक प्रश्न हम लास्ट में फिर से आपको दोहरा रहे हैं मित्र, याद रखना है। तीन हम बनाते हैं, इधर नॉर्थ बनाते हैं, इधर बनाते हैं हम साउथ बनाते हैं, इधर ईस्ट बनाते हैं, इधर वेस्ट बनाते हैं। देखिए सबसे नॉर्थ का स्थल कौन सा था, सबसे उत्तर का स्थल याद रखेंगे मांडा। मांडा कहाँ पे था? जम्मू कश्मीर में था। मांडा कहाँ पे था? मांडा, मांडा कहाँ पे था? जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह बात याद रखेंगे दोस्तों जो आपसे पूछा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आएंगे साउथ में। साउथ में बताएंगे कौन सा था सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में। साउथ में सबसे ज़्यादा कौन सा था? सिंधु स्थल दाइमाबाद, दाइमाबाद, दाइमाबाद जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, याद रखेंगे, गोदावरी नदी के तट पर। और ईस्ट में, ईस्ट में आपको पता है दोस्तों हमारे मेरठ में स्थित है, <coughs> सॉरी कौन सा उसका नाम है, याद रखेंगे एक तरह से आ, जो हमारे ईस्ट में स्थित है मित्र, यानी कि सबसे ज़्यादा ईस्ट में कौन सा स्थित है मित्र, ईस्ट में कौन सा स्थित है बता देंगे आप। ईस्ट में जो स्थित है सर जी वह हमारा है आलमगीरपुर। आलमगीरपुर ईस्ट में स्थित है, सबसे ज़्यादा मेरठ में स्थित है भैया आलमगीरपुर, याद रखेंगे। इसके बाद सबसे ज़्यादा वेस्ट में स्थित है कौन से भैया, वही सुरका गढ़दौर जहाँ पे घोड़े के साक्ष्य मिले थे, ठीक है, सबसे पश्चिमी। और यह सबसे पश्चिमी हो गया। सबसे उत्तरी हमने बताया आपको क्या बताया था, मांदा, और सबसे दक्षिणी बताया था दाइमाबाद। इतनी बातें याद रखेंगे। बहुत बहुत दिन शुभ हो आपका। आप लोग सारे सेशन को फॉलो करिए, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप लोग अपनी संख्या बढ़ा लीजिए, जो कि हमारी फैमिली बड़ी होनी चाहिए। ऐसे सेशन में आप लोग को जरूर से जरूर बढ़ाना चाहिए अच्छे अच्छे कंटेंट से जो आपके सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। सुपर टेट, केवीएस, डीएसएसबी जो भी आएंगे शिक्षक भर्ती से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन यही होगा, geography का सेशन। और जो बच्चे नहीं पढ़ के जाते हैं, geography हो गया, करंट अफेयर हो गया जो समसामयिक है, और जो आपका history हो गया, सब लाएंगे हम लोग, बस आप देखते चलिए और इसके माध्यम से, क्वेश्चन के माध्यम से सब कुछ कवर करा देंगे। धन्यवाद।